Hello guys, welcome back to our channel Iconic English. आज हम कुछ और न्यू वर्ड सीखने वाले हैं इस वीडियो में। ये हमारी क्लास थर्टी थर्ड है vocabulary सीरीज़ में। इससे पहले हम thirty two videos already vocabulary की निकाल चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो फटाफट जाके देखिए। शुरू करते हैं आज के कुछ न्यू वर्ड से। पहला वर्ड है जो कि हमारा एक इडियम भी है, यानी कि हमारी लोकोक्ति भी है, आई वॉश, यानी कि बहाना बनाना। His explanation is totally eye wash and doesn't answer the question at all. उसके जो एक्सप्लेनेशन थे वो सिर्फ और सिर्फ बहाने थे और क्वेश्चन का जवाब बिल्कुल भी नहीं था। हमारे सवाल का जवाब बिल्कुल भी नहीं मिला हमें। उसने जो कुछ भी बताया, जो कुछ भी एक्सप्लेन किया, वो सिर्फ एक बहाना था, आई वॉश था। Okay, next word is guys stumble. Stumble का मतलब होता है ठोकर लगना, ठोकर खा जाना, कहीं से टकरा जाना। The horse stumbled and his rider was thrown heavily to the ground. Horse जो था, हॉर्स को ठोकर लगी और उसका जो राइडर था, यानी कि जो घुड़सवार था, वो दूर बहुत ही ज़ोर से ग्राउंड में गिर गया। Next word is fumble. Fumble का मतलब होता है टटोलना। फंबल के दो तीन मीनिंग्स और भी रह, होते हैं, तो आप ये ध्यान रखिएगा। फंबल का मतलब आ, अटक अटक के या हकला के बात करना भी होता है, और भी मीनिंग्स होते हैं, तो ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हम बात करने वाले टटोलने की। He then locked the car. उसने उसके बाद कार को लॉक किया। After some fumbling with his key, अपनी की के साथ वो खेल रहा था, टटोल रहा था। And then apologized for doing so, और उसके बाद उसने उस बात की माफ़ी मांगी ये करने के लिए। ओके, अस्क्राइब। अस्क्राइब का मतलब होता है कारण बताना, किसी चीज़ का कारण देना, रीज़न करना। ठीक है, तो you should ascribe the symptoms of allergies. तुम्हें अपनी सिम्टम्स जो हो रहे हैं तुम्हें एलर्जी के, उसका रीज़न बताना चाहिए, कारण बताना चाहिए। ओके, लास्ट वर्ड है यहाँ पे फ्लैटरी, और हमने सब जगह ये वर्ड सुना हुआ है, चापलूसी करना। हिंदी में या english में आपने ज़रूर कभी ना कभी सुना होगा डेफिनेटली। तो आपने कहाँ सुना है ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए। He tries to flatter his boss. वो अपने बॉस को फ्लैटर करने की कोशिश करता है, यानी कि उसकी चापलूसी करने की कोशिश करता है। क्यों करने की कोशिश करता है ये तो आप जानते ही हैं। कौन करता है, क्यों करता है, अपने फ़ायदे के लिए करता है डेफिनेटली। तो I hope आपको आज के वर्ड समझ आई हो। आप इनका यूजेज सीख पाए हैं। Thank you guys for watching this video. If you like this video, hit the like button, keep sharing, keep liking, keep spreading education.